नमस्कार, आप सभी का स्वागत है bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम समझते हैं आज के दिन के पंचांग को, जिससे हम आज के इस दिन के अच्छे बुरे समय को समझ सकें, जान सकें। आज दिनांक है 17 मार्च सन 2024, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। फागुन मास है, शुक्ल पक्ष है, बसंत ऋतु है, तिथि आज की अष्टमी है और आज का वार है रविवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो मृगशिरा नक्षत्र दोपहर बाद चार बज के अड़तालीस मिनट तक रहेगा, आगे आद्रा नक्षत्र आ जाएगा। योग आयुष्मान है शाम पाँच बज के पाँच मिनट तक, आगे सौभाग्य योग है। तो योग की दृष्टि से बहुत ही सुंदर दिन है। आज कोई अच्छा कार्य कीजिए, बिजनेस डील कीजिए, रिश्ते की बात को भी आगे बढ़ा सकते हैं। इस दिन का सदुपयोग अवश्य करें। करण विष्टि है सुबह नौ बज के पचपन मिनट तक, आगे बव करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह छह बज के तैंतीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम छह बज के छत्तीस मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर बाद चार बज के तीस मिनट से शाम छह बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा। इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर बारह बज के ग्यारह मिनट से बारह बज के उनसठ मिनट के बीच है। दिन में दो बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, ध्यान से समझिएगा, सूझबूझ से टाल दीजिएगा। यह है शाम पाँच बजे और पाँच बज के अड़तालीस मिनट पर। आज का दिशाशूल दर्शकों पश्चिम दिशा में है, तो पहली कोशिश तो यही कि पश्चिम दिशा की यात्रा को आप टाल दें, लेकिन जाना बहुत अनिवार्य है, जरूरी हो कि आपको पश्चिम दिशा में आज यात्रा करनी है तो इसका परिहार कर लीजिए। परिहार इस प्रकार होगा, पश्चिम की ओर मुख करें, थोड़ा सा घी दलिया या पान खाकर पहले पांच कदम पीछे चलिए और इस दौरान, इस प्रक्रिया के दौरान अपने हृदय में अपने इष्ट का ध्यान कीजिए और भगवान श्री राम का नाम लेकर ये यात्रा शुरू कीजिए। यात्रा अच्छी रहेगी, दिशाशूल परेशान नहीं करेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का समय वो है सुबह आठ बज के दस मिनट से दोपहर बारह बज के तीस मिनट तक, फिर दोपहर बाद दो बज के दस मिनट से तीन बज के तीस मिनट तक, फिर शाम सात से आठ बजे के बीच। ये तीनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज़्यादा शुभ है, योग कारक है, इनका पूरा पूरा सदुपयोग करें। आज की चंद्र राशि दर्शकों मिथुन है, यानी चंद्रमा बुध की मिथुन राशि से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वाले अपने पराक्रम से भाग्य के नए अवसरों का निर्माण करेंगे। वहीं वृष राशि वाले स्वास्थ्य लाभ करेंगे, लेकिन किसी से अनबन भी हो सकती है आपकी। ऐसे ही मिथुन राशि वाले पार्टनरशिप के कामों में बहुत अच्छा लाभ पाएंगे, लेकिन रहेंगे आज भ्रमित स्थिति में। वहीं कर्क राशि वाले खर्चे पर नियंत्रण रखें तो सिंह राशि वाले अपने बुद्धि विवेक से लाभ कमाने की स्थिति में रहेंगे। ऐसे ही कन्या राशि वाले अपने घर में शांति का अनुभव करेंगे, एकदम पीस बनी रहेगी। तो तुला राशि वाले पाएंगे जबरदस्त सपोर्ट सिस्टम और वृश्चिक राशि वाले वाणी से लाभ उठाएंगे, लेकिन स्वास्थ्य रहेगा खराब। ऐसे धनु राशि वालों को होगा आज लाभ और मिलेंगे नए साथी। और मकर राशि वाले लंबी यात्रा की प्लानिंग करते दिखेंगे। तो कुंभ राशि वाले हर तरह से लाभ की स्थिति में होते हुए दिख रहे हैं और मीन राशि वाले काम में दिखेंगे डेडिकेट, लेकिन मन रहेगा आज आपका उदास।
अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशिष्ट उपायों को जो आपको समस्याओं से बाहर ले आते हैं और अपने जीवन में सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, आज से ही होलाष्टक लग रहा है, तो शुभ और मांगलिक कार्यों पर आज से आठ दिन रोक रहेगी। होलाष्टक के पीछे बहुत से पौराणिक और ज्योतिषीय कारण हैं। ऐसा माना जाता है कि आठ दिन ही भक्त प्रहलाद को यातनाएं दी गई थी और आज ही के दिन महादेव ने अपने तीसरे नेत्र से कामदेव को भस्म किया था। ज्योतिष की दृष्टि से समझें तो अष्टमी को चंद्रमा, नवमी को सूर्य, दशमी तिथि को शनि, एकादशी को शुक्र, द्वादशी को गुरु, त्रयोदशी को बुध, चतुर्दशी को मंगल और पूर्णिमा को राहु देवता उग्र स्वभाव के हो जाते हैं। इन ग्रहों के निर्बल और उग्र हो जाने से मनुष्य की निर्णय क्षमता क्षीण हो जाती है। इस कारण मनुष्य अपने हित के विपरीत फैसले ले लेता है। यही कारण है कि व्यक्ति के मन को रंगों और उत्साह की ओर मोड़ दिया जाता है। हालांकि ये दिन साधना भजन के लिए और अपनी समस्याओं के समाधान के लिए बहुत उत्तम रहते हैं, क्योंकि आर्त भाव से जैसे प्रहलाद जी ने जाप ध्यान इत्यादि किए थे, वैसे ही आप भी अगर पूरे भाव से साधना करें तो नारायण कृपा से आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो जाता है। तो आज की ज्ञान चर्चा का सार ये है कि जो आठ दिन हैं होलाष्टक के, इसमें आप साधना करें, भजन करें, अपने कष्टों का निवारण करें। शुभ मांगलिक कार्यों में यहाँ रोक रहेगी। तो दर्शकों, अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के समाधान बहुत ही सरलता से कर देते हैं और जिन्हें करके असफलता को बहुत पीछे छोड़ते हुए जीवन में आप सफलता की ओर बहुत तेज गति से, दृढ़ता से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिनका जन्मदिन है, आप सभी आज भगवान सूर्य नारायण के निमित्त एक छोटी सी पूजा रखवा लीजिए और घर में खीर हलवा बनाकर हनुमान जी, सीताराम जी को भोग लगाएं और छोटे-छोटे बच्चों को, निर्धन बच्चों को बांट दें। आज के दिन किए गए राम नाम के सवा घंटे के जाप आपको पूरा वर्ष आनंद से रखेंगे, खासकर जब आप गौ माता को, गौ माता के घी का दीपक प्रज्वलित कर ये जप शिवालय में बैठकर करेंगे तो आप ये कीजिए, आने वाला वर्ष बहुत ही सुंदर रहेगा आपके लिए। ऐसे दर्शकों, बहुत दिनों से आप यदि किसी भयंकर पीड़ा तकलीफ में फंसे हैं या फिर आपको अपनी समस्याओं का कारण ही समझ में नहीं आ रहा है, इन्वेस्ट आप करते हैं लेकिन नुकसान होता है, कहीं भी रिश्ते आपके ठीक से चल नहीं पाते हो, तो ऐसी स्थिति में आपको इस पूरे होलाष्टक में भगवती की शरण जाकर नित्य एक घंटा इस विशिष्ट मंत्र का जाप करना चाहिए। इसकी विधि इस प्रकार है कि आप गणेश जी और माता लक्ष्मी जी की पंचोपचार से पूजन करें, लक्ष्मी माता को अपनी समस्या कहें पूरी आर्त भावना से, पूरा समर्पण के साथ, और फिर नित्य जाप शुरू कर दें। फिर होली के दिन अपने सिर पर से सात सुपारी, सात हल्दी की गांठ और सात गोमती चक्र उतारा करके मंत्र जपते हुए होलिका दहन में डाल दें। निश्चित रूप से समाधान आपको सामने से आकर मिलेंगे।
जो मंत्र जाप आपको करने हैं वो इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। मंत्र इस प्रकार है, ओम श्रीम सर्वोपद्रव वारिण्य नमः श्रीम ओम। मंत्र फिर से समझिए, ओम श्रीम सर्वोपद्रव वारिण्य नमः श्रीम ओम। तो पूरे मन से एक घंटा जप कीजिएगा, समस्याओं का समाधान निश्चित रूप से होगा। ऐसे दर्शकों, यदि घर के बच्चे बीमार रहते हों, उनका विकास आयु के हिसाब से नहीं हो रहा हो या बार बार गर्भपात की समस्या हो जाती हो, बच्चे नहीं हो रहे हों और ऐसी कोई भी स्थिति अगर बनती हो, तो आज से होलिका के दिन तक नित्य भगवान श्री कृष्ण की पंचोपचार से पूजा शुरू करें और संतान सुख बने और संतान सुखी रहे। इस संकल्प के साथ आप इस अति विशिष्ट मंत्र को 40 मिनट बिना गिने पूरा ध्यान लगाकर मन ही मन इसका जप शुरू कर दीजिए। फिर देखिए कैसे चमत्कार घटित होते हैं। आपको संतान से सुख भी प्राप्त होगा और संतान भी सुखी रहेगी। आवश्यकता है पूरे मन और विश्वास के साथ इस जाप को करने की। तो जो मंत्र जाप आपको करना है वो इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। ओम श्री परीक्षित प्राण रक्षाय नमः। ओम श्री परीक्षित प्राण रक्षाय नमः। तो पूरे मन से इसे जाप कीजिए, निश्चित रूप से आपकी समस्या का समाधान होगा। तो ये थे आज के विशिष्ट उपाय जो आपको समस्याओं से बाहर ला रहे हैं और आपकी मनोकामनाएं पूरी कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक विपुल जी की। 12 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे का इनका जन्म है, सुबह छह बज के अट्ठारह मिनट चूरू। भाग्योदय कब से होगा ये इनका प्रश्न है। देखिए विपुल जी, आपका कर्क लग्न है, कन्या राशि है, लग्नेश नवमेश शत्रु क्षेत्र में है और दशम भाव में केतु पर शनि की नीच दृष्टि है, तो ये आपको संघर्ष दे रही है जीवन में। मार्च 2025 से आपका भाग्योदय हो जाएगा। आप गुरु के जाप करवाकर एक पुखराज निश्चित रूप से पहन लीजिए। आज की दूसरी पत्रिका ये हमारे दर्शक मनीष जी की, 16 दिसंबर 1990 का इनका जन्म है, सुबह ग्यारह बज के बाईस मिनट जयपुर। प्रश्न किया है न्यू जॉब कब लगेगी, यानी नई नौकरी इनकी कब लगेगी। देखिए मनीष जी, आपका कुंभ लग्न है, वृश्चिक राशि है, वर्तमान में आपकी योग कारक शुक्र महादशा में शनि का अंतर चल रहा है। नई नौकरी आपको 26 अप्रैल से 1 जुलाई 2024 के बीच अवश्य मिल जाएगी। आप ठीक से प्रयास कीजिएगा। आज की तीसरी पत्रिका ये है हमारी दर्शक आरती जी की, 21 अप्रैल 1986 का जन्म है, दोपहर बाद चार बज के सत्ताईस मिनट दिल्ली। मैरिड लाइफ अच्छी नहीं चल रही है, उपाय बताएं, इनका प्रश्न है। देखिए आरती जी, आपका कन्या लग्न है, सिंह राशि है, सप्तम यानी विवाह भाव में नीच राशि का बुध है और मंगल की चौथी दृष्टि भी विवाह भाव पर पड़ती है, जिससे आपको ये समस्या हो रही है। आप मंगल शांति करवाइए, जल्दी से जल्दी बुध के जप करवा लीजिए और एक बढ़िया सा पन्ना पहन लीजिए, आपको निश्चित रूप से आराम मिलेगा, वैवाहिक जीवन में सुख मिलने लगेगा।
तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूँ कि बताए उपायों को सही विधि, सटीक समय, अटूट श्रद्धा से करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा हमने की, जो सत्संग हमने किया, इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा, इसमें कोई संदेह नहीं। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूँ कि जब आप हमारे बताए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।